Guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पे कक्षा बारहवीं का बहुत महत्वपूर्ण जीवन परिचय लेके आए हैं doctor APJ अब्दुल कलाम। जी हां, doctor APJ अब्दुल कलाम का जीवन परिचय कैसे लिखे, बार बार आपके रिपीट किया जाता है बोर्ड परीक्षा में, तो आप कुछ ही मिनट दीजिए, मैं आपको इन मिनट के अंदर, दो तीन मिनट के अंदर पूरा पूरा आपको बता दूंगा इन्होंने कौन कौन से अवार्ड जीते थे, उसको भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले इनका ट्रिक देखिए, इनका जन्म याद करना है, मृत्यु याद करनी है, माता का नाम और पिता का नाम, इन चार चीजों को इनका जरूर याद करना है। जन्म कब हुआ था? तो doctor APJ अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 ईस्वी को हुआ था। doctor APJ अब्दुल कलाम का जन्म कब हुआ था? 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था। मृत्यु 27 जुलाई 2015 ईस्वी को हुआ था। माता का नाम क्या था? आसिमा था और पिता जैनुलाब्दीन था। जैनुलाब्दीन था। किसके? डॉक्टर जी अब्दुल कलाम के पिता का नाम। तो doctor APJ अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 ईस्वी को हुआ था। इनके मम्मी का नाम आसमा, आसिमा थी, सॉरी आसिमा, तथा पिता का नाम जैनुलाब्दीन था। इनका जन्म, इनकी अतः इनकी मृत्यु 27 जुलाई सन 2015 को ईस्वी को हो गई। अब इनका परिचय देंगे। इनका पूरा नाम अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम था। एपीजे अब्दुल कलाम का पूरा नाम क्या है? अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम है। कलाम जी अपने पांच भाई बहनों में से सबसे छोटे थे। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा रामनाथपुरम के स्क्वार्च मैट्रिकुलेशन स्कूल से की और ग्रेजुएशन सेंट जोसेफ कॉलेज से की। इन्होंने 1960 ईस्वी में मद्रास से अंतरिक्ष की शिक्षा भी इन्होंने एपीजे अब्दुल कलाम ने पूरा किया था। अब एक हेडिंग बनेगी वैज्ञानिक के रूप में। तो सर्वप्रथम डीआरडीओ में वैज्ञानिकों के रूप में चयनित हुए, यानी जो doctor APJ अब्दुल कलाम थे वो कहाँ पे चयनित हुए? तो वो डीआरडीओ में वैज्ञानिक रूप में चयनित हुए थे। अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इसरो भेज दिया गया, यानी कि जो एपीजे अब्दुल कलाम को डीआरडीओ से कहाँ भेज दिया गया? इसरो में भेज दिया गया। तथा 1980 ईस्वी में मिसाइल बनाने का प्रयोग शुरू किया। 2002 ईस्वी में ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए थे। कौन निर्वाचित हुए थे? Doctor जी एपीजे अब्दुल कलाम। और 25 जुलाई सन 2007 को इन्हें राष्ट्रपति का कार्यकाल छोड़ दिया था। इन्होंने फिर 25 जुलाई सन 2007 को फिर इन्होंने क्या किया, अपना जो कार्यकाल था उन्होंने छोड़ दिया। इनकी रचनाएं क्या थी? अग्नि की उड़ान थी और विंग ऑफ फायर, यानी विंग ऑफ फायर यानी कि अग्नि की उड़ान। किस किस सम्मानित किया गया था अवार्ड से? तो इनको सम्मानित किया गया था पद्म विभूषण से, पद्म भूषण से, पद्म विभूषण से, भारत रत्न से और वान ब्राउन अवार्ड से। पद्म भूषण से उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, पद्म विभूषण से, पद्म विभूषण से 1990 में, भारत रत्न से उन्नीस सौ सत्तानवे में और वान ब्राउन अवार्ड से 2013 में इन्हों, इनको पुरस्कृत किया गया था। तो यह है इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट Class 12th का जीवन परिचय। आपके मन में आता है कि इनका जीवन परिचय कैसे लिखें, तो आप इनको जरूर याद कर लीजिए, ये बोर्ड में जरूर आएंगे। ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।